जब भी कोई मर्यादा अपनी भूला है, उसको उसका बहुत ही बड़ा भुगतान करना पड़ा है। इसके बहुत सारे उदाहरण आपको हमारे चैनल की बहुत सारी वीडियोस में मिल जाएंगे। चाहे महिला अपनी मर्यादा भूलती है, चाहे पुरुष अपनी मर्यादा भूलता है, जो भी कोई रिश्ते में दगा करता है उसको भुगतान बड़ा करना पड़ता है और साथ ही साथ उसके साथ जो बंधा हुआ है, चाहे वो पवित्रता से चल रहा है, लेकिन कहते हैं चना के साथ घुना पिसता हुआ आया है, वैसे ही जोड़ी में अगर पति दगा करता है तो पत्नी को भी भुगतना पड़ता है, साथ के साथ पति को भी भुगतना पड़ता है। वैसा ही आज की सच्ची घटना में होता है, जहां पर एक महिला अपने पति और चार बच्चों के होते हुए अपने ही पड़ोस के 24 साल के देवर से करती है प्यार, जिसका अंजाम होता है इतना भयानक कि आप सोच भी नहीं सकते। अगर वीडियो को पूरा जानना है तो आपको हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। राम राम, नमस्कार। मैं महक चौधरी आपके सामने लेकर आई हूँ प्रयागराज की सच्ची घटना, जिसको इलाहाबाद के नाम से भी जाना जाता है, जहां पर एक नैनी नाम का थाना लगता है, जहां की ये सच्ची घटना है। यहाँ पर इंद्र कुमार नाम का एक व्यक्ति होता है जो कि देखने में शरीर से काफी दुबला पतला होता है, लेकिन उसकी पत्नी जो है गीता, वो देखने में बहुत ही सुंदर होती है। दोनों बड़े प्यार से अपने घर में रहते हैं। साथ ही साथ चार बच्चे उन पर जन्म ले लेते हैं, जिनकी परवरिश वो एक परचूने की दुकान इंद्र कुमार ने खोली हुई थी, जिसके जरिए वो लोग करते थे। जब इंद्र कुमार अपना सामान लेने के लिए मार्केट जाता था तो उस दौरान वो जो गीता है वो दुकान पर बैठा करती थी। लगभग यही सिलसिला चलते हुए उनकी शादी के बहुत सारे साल यानी कि 12 साल निकल चुके थे और ऐसा कोई भी चक्कर नहीं था। लेकिन अब धीरे धीरे क्योंकि इंद्र कुमार अपने काम में बहुत ज़्यादा व्यस्त रहता था और जो गीता नाम की महिला है यानी कि उसकी पत्नी, अब वो अपनी दुकान पर बैठती थी। गांव के बहुत सारे लड़के वहां से सामान लेकर जाते थे, लेकिन एक लड़का जिसकी उम्र करीबन 24 साल होती है और वो वो भी वहां से सामान लेकर जाता है और उसको गुटखा खाने की बहुत बुरी लत होती है। जब वो गुटखा अपना लेने के लिए वहां पर आता है तो जब भी वो आता तो उस महिला से यानी कि गीता से, वो रिलेशन में उसकी भाभी लगती थी और उससे वो बहुत ही कड़े मजाक किया करता था, बहुत ही ज़्यादा मजाक किया करता था, जिनका जवाब गीता मुस्कुरा कर दे दिया करती थी। लगभग इन सवाल जवाबों को होते हुए छः महीने निकल जाते हैं और अब गीता बहुत ही आसानी से समझ जाती है कि आखिरकार ये देवर उसका उससे चाहता क्या है। गीता भी कहीं ना कहीं उस चीज़ में खुश थी और वो भी अपने देवर से मन ही मन प्यार करने लगी थी। इधर देवर भी उस पर लाइन मारता रहता है और एक दिन अपने प्यार का इजहार कर देता है, जिस दौरान इंद्र कुमार दुकान पर नहीं होता है, अपना सामान लेने के लिए वो बाजार गया हुआ था। जब वो प्यार का इजहार करता है तो गीता और उसके देवर में प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है और बहुत ही प्यार से वो लोग रहते हैं। पहले तो वो चोरी चुपके मिला करते थे, लेकिन जब गांव वाले रोज देखते थे कि जब इसका पति नहीं होता तो इसकी एब्सेंट में ये लड़का इनके घर जाता है और काफी समय तक इनके घर रहता है, तो आस पड़ोसी अब इंद्र कुमार से कहने लगते हैं। इंद्र कुमार समझता है कि शायद पड़ोसी झूठ बोल रहे हैं और वो इस बात पर विश्वास नहीं करता है और वो रेगुलर अपने काम पर उसी तरीके से ध्यान देता रहता है। लेकिन एक दिन ऐसा होता है जब वो मार्केट से आता है तो वो थोड़ी जल्दी आ जाता है। उस दौरान वो अपनी पत्नी और अपने उस गांव के लड़के को आपत्तिजनक हालात में देख लेता है। लेकिन यहाँ पर भी वो उनको डांटता नहीं है, फटकारता नहीं है, क्योंकि वो अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता था और वो अपनी पत्नी को बड़े प्यार से समझाता है कि तुम्हारे तुमने अब तक जो किया सो किया, लेकिन अब तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगी, क्योंकि इसको अगर आप ऐसे रिलेशन में बनते हो तो आपका जीवन नरक हो जाएगा। और वो भी हाँ में हाँ मिलाती है और अपने पति की सारी बातों को ऐसे सुनती है मानो अब इन सब पर अमल की जाएगी। और कुछ दिन के लिए बिल्कुल वैसा ही दिखावा किया जाता है, ना ही तो वो उस लड़के से मिलती है और ना ही कोई बातें होती हैं और ना ही ऐसा उसके जैसा उसका बिहेव था पहले उसमें भी वो चेंज ले आती है। लेकिन कहते हैं जब ये लत एक बार लगती है तो इसको हटाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और वैसा ही यहाँ पर होता है। वो फिर से अपने उस देवर से मिलती है और अब की बार भी वो उसे चोरी चुपके मिलती है। लेकिन कोई भी गलत काम कितना भी चुपके तरीके से किया जाए उसका एक ना एक ना एक दिन वो उजागर होकर रहता है। वैसा ही यहाँ पर होता है। एक दिन इंद्र कुमार फिर से उनको वैसे ही हालात में देख लेता है। जैसे वो देखता है अब की बार वो अपनी पत्नी को बहुत ज्यादा पीटता है, डांटता है, फटकारता है और उस लड़के को वहां से भगा देता है। अब उसकी पत्नी इस बात को सुनकर बहुत गुस्से में आ जाती है और अब वो मन में एक बात ठान लेती है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपने देवर को नहीं छोड़ूंगी। और वो अब अपने पति के सामने ही अपने उस देवर को घर पर बुलाने लगती है और उसके साथ बिल्कुल वैसे रहती है जैसे अपने पति के साथ रहती है। पति उसका कमजोर था, शारीरिक तौर पर कमजोर था और बार बार उसे अपने बच्चों का ख्याल आता था कि मेरे चार चार बच्चे हैं, आखिरकार ये कहाँ जाएंगे। और वो इस चीज को सुनकर चुप रहता था। लेकिन कहते हैं जब अपनी पत्नी हमारी आंखों के सामने कुछ गलत कार्य को अंजाम दे तो उसके पति पर क्या बीतती है ये वही बता सकता है। तो ऐसा ही उसके साथ हो रहा था। अब वो तिल तिल मर रहा था और उनके उन शर्मनाक हरकतों को घर में बर्दाश्त कर रहा था। उसकी पत्नी वो घर पर ही होता तभी अपने उस आशिक देवर को बुलाती और उसके साथ रिलेशनशिप में रहती थी और बहुत सारे काम अपने पति से कराया करती थी। अक्सर वो बेड पर लेटी रहती थी। ये सिलसिला कुछ ही दिनों चलता है।
एक दिन वह सोचता है कि मैं तो तब भी एक जिंदा लाश की तरह हूँ, लेकिन इन दोनों को सबक जरूर सिखाऊंगा। और वो सीधा स्टोर पर जाता है और वहां से नींद की गोलियां ले आता है। अब वो नींद की गोलियों को अपनी पत्नी के लिए चाय बनाने के लिए जाता है और उस चाय में मिलाकर पिला देता है अपनी पत्नी को भी और उसके उस आशिक देवर को भी, लेकिन उसका असर कुछ भी नहीं होता है। वो देखता है कि इसका कुछ भी असर नहीं हो रहा है, तो वो अपने उस यानी पत्नी के आशिक से यानी उस लड़के से कहता है कि चलो कुछ शराब ले आते हैं, आज शाम को बैठकर पार्टी करेंगे, मैं भी रोज़ परेशान होकर बहुत परेशान हूँ, मुझे भी अपना माइंड रिलैक्स करना है। अब वो दोनों शराब की बोतलें लेकर आते हैं और जो सर्व करता है वो वही करता है इंद्र कुमार, और वो उसका जो आशिक होता है उसमें बहुत सारी नींद की गोलियां डाल देता है। जैसे ही वो शराब पीता है, इंद्र कुमार यहाँ पर कम शराब पीता है और वो वहां पर बेहोशी की हालत में आ जाता है। इधर उसकी पत्नी जो कि गीता थी, वो भी उन नींद की गोलियों का असर अब हो रहा था और वो भी काफी गहरी नींद में सो जाती है। सोने के बाद अब सबसे पहले तो उस लड़के का वो गला दबाता है और गला तब तक दबाता है जब तक उसकी सांसें खत्म नहीं हो जाती। उसी कमरे में उसका गला दबाने के बाद अब वो सीधा अपनी पत्नी के कमरे में जाता है और उसका भी वो गला दबाना शुरू करता है, लेकिन उसकी पत्नी की नींद खुल जाती है और वो झटपटाने लगती है। जब वो झटपटाती है तो, तो वो पास में ही पड़े उसी के दुपट्टे से उसके गले को तब तक खींचता है जब तक उसके प्राण नहीं निकल जाते हैं। और दोनों का जब मर्डर हो जाता है, दोनों की जब प्राण निकल जाते हैं, तो सीधा पुलिस स्टेशन जाता है और वहां जाकर अपने आप को सरेंडर कर देता है, कह देता है साहब मैंने अपनी पत्नी और अपनी पत्नी के आशिक की जान ले ली है, आप मुझे अरेस्ट कर लीजिए और जेल में डाल दीजिए। पुलिस जब ये सारी घटना उससे पूछती है तो वाकई में सब सुनकर हैरान थे कि क्या कोई पत्नी ऐसा कर सकती है, और जो पत्नी ने किया उसके बाद उसके पति ने जो उसके साथ किया उसकी उसके पति को सजा मिल रही है, आज वो जेल में है। इन घटनाओं को लाने का हमारा सिर्फ एक ही उद्देश्य होता है कि इनसे आप कुछ ना कुछ सीख लें। अगर कोई भी कदम हम गलत उठाते हैं तो गलत का भरना हमें जरूर भरना पड़ता है, भुगतान इतना बड़ा करना पड़ता है कि उसमें हमारी जान भी जा सकती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा। अगर आपको हमारा जो हमने एक स्टेप उठाया है अपने देश में से क्राइम को कुछ हद तक कम करने का, तो इसमें अगर आपको सपोर्ट करना है तो हमारे चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और हमारे हर वीडियो पर कमेंट ज़रूर करें कि आपको इस वीडियो के बारे में सुनकर कैसा लगा। बहुत जल्द फिर आती है इस एक सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।